हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आपका अपना चैनल Sahil Education point में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करते हैं मैट्रिक का Attendance Sheet और OMR sheet को कैसे भरेंगे, इसके बारे में ही बात करेंगे। दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे कि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए दोस्तों, हम लोग बात करें Attendance Sheet का। देखिए, आपके पास कितने प्रकार का Attendance Sheet आएंगे उसके बारे में जान लें। यह भी Attendance Sheet का ही फॉर्मूला फॉर्मेट है। इसमें एक साइड में परीक्षार्थी का फोटो रहेगा, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं। सबसे ऊपर केंद्र का कोड और नाम होगा, जो प्रिंट ही रहेगा दोस्तों, यह प्रिंट रहेगा। परीक्षा परीक्षाओं का विवरण है, रोल कोड, रोल नंबर, पंजीयन संख्या, परीक्षार्थी का नाम, माता का नाम, पिता का नाम, ये सभी जो है यह प्रिंट रहता है, सभी प्रिंट रहता है। इसमें लिखा होगा परीक्षा की तिथि, यानी किस डेट को कौन सा एग्जाम है वह इसमें लिखा रहेगा। जैसे एक सौ तेरह आपका न्यूमेरिक कोड आपका जो है सब्जेक्ट कोड एक सौ तेरह इंग्लिश है, यह किस तारीख को है, सोशल साइंस किस तारीख को है, साइंस किस डेट को है, मैथ किस डेट को है, इस, इसमें जो है कि डेट भरा रहेगा। यह भी भाग आपका प्रिंट रहता है। तीसरा खंड जो देख रहे हैं, चौथा खंड है, विषय न्यूमेरिक एवं विषय का नाम। न्यूमेरिक कोड है और विषय का नाम है। जैसे विषय का कोड है इंग्लिश का एक सौ तेरह, सोशल साइंस का एक सौ ग्यारह, साइंस का एक सौ बारह, ऐसे जो है कि कोड आपका जो रहता है वह यहाँ पर रहेगा और विषय का नाम भी लिखा हुआ रहेगा। यह भी भाग प्रिंट रहता है। अब हम लोग इस भाग की बात करें, पांचवा आपका खंड है, एक दो तीन चार, पांचवा खंड है। इसमें प्रश्न पत्र सेट लिखा हुआ है। आपका सेट जो है क्वेश्चन का ए से जे तक मिलेगा, यानी दस सेट मिलेगा। तो यहाँ कोना पर जो है एक आयताकार भाग बना हुआ है और यहाँ ए से लेकर के जे नंबर तक लिखा हुआ है। आपको जो भी सेट मिले, ए बी सी डी जो भी मिलता है, तो जैसे इंग्लिश है और इंग्लिश का सेट अगर आपको ए मिलता है तो इसमें ए लिख दीजिएगा, कैपिटल लेटर में ए लिख दीजिएगा और ए में गोला कर दीजिएगा, काला या बॉल पेन से गोला कर देना है। और यहाँ जो है लिखा हुआ है इस खंड में देखिए कि वीक्षक द्वारा परीक्षार्थियों की उपस्थिति से संबंधित गोला को भरा जाएगा। यह काम है वीक्षक का, यानी जो टीचर आपके रूम में गाइडिंग कर रहे हैं वो भरेंगे उपस्थित अनुपस्थित।
और यहाँ पर जो है परीक्षार्थी का हस्ताक्षर करना है, आपको जो है इसमें अपना हस्ताक्षर कर देना है। ठीक है, यह भाग तो आप समझ चुके होंगे। अब चलते हैं Attendance Sheet का दूसरा भाग की ओर। यह भी अटेंडेंस का ही भाग है। इस पर bihar विद्यालय परीक्षा समिति वार्षिक माध्यमिक परीक्षा जो भी लिखा हुआ है, उपस्थिति पत्रक है OMR का। तो देखिए इसमें जो है परीक्षार्थी की नाम, रोल कोड, रोल नंबर, पंजीयन संख्या एवं वर्ष, पाली यानी फर्स्ट सीटिंग सेकंड सीटिंग क्या है, परीक्षा केंद्र का कोड एवं नाम और फोटो, ये सभी जो है कि यह भाग प्रिंट रहता है। इस पर ऑलरेडी जो है यह प्रिंटेड भाग आपको मिलेगा। अब इसमें आपको करना क्या है, देख लीजिए। यहाँ पर आपको भरना है इस भाग का परीक्षार्थी प्रश्न पत्र क्रमांक। आपका जो क्वेश्चन मिलेगा उस पर दस डिजिट होगा, दस नंबर का होगा। देखिए सबसे एकदम फर्स्ट पेज में क्वेश्चन का, तो उसमें एक एक खंड में एक एक नंबर जो है डाल दीजिएगा। और जिस जो नंबर का जहाँ पर है, यहाँ जीरो से लेकर के नौ तक का नंबर होगा हर एक खंड के सामने, आप उसको गोला कर लीजिएगा। जैसे इसमें जीरो है तो आप यहाँ जीरो होगा तो इसको गोला कर दीजिएगा। ये एक है यहाँ पर तो एक में ला करके गोला कर दीजिए। इस तरह से आपको गोला कर लेना है हर एक सब्जेक्ट में अलग अलग, हर एक सब्जेक्ट में आपको करना है। और देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है परीक्षा की तिथि, विषय का कोड एवं नाम। ऐसे यह भी प्रिंट भाग ही रहेगा। अगर प्रिंट भाग नहीं मिलता है आपको तो इस पर आप अपना हाथ से लिख दीजिएगा, अपने कलम से लिख दीजिएगा। और एक चीज़ और गौर कीजिएगा, जहाँ पर आप भरे हुए हैं ना यही भाग में, उत्तर पुस्तिका की क्रम संख्या, उत्तर पुस्तिका यानी ये कॉपी आपको जो मिला हुआ है आंसर देने के लिए, उसका क्रम संख्या यहाँ पर भरना है। और यहाँ पर OMR की क्रम संख्या, ओ ए OMR का जो नंबर है आप जो उस पर लिखा होगा, प्रिंट होगा, उसका नंबर यहाँ लिख देना है। और यहाँ पर परीक्षार्थी का हस्ताक्षर कर देना है, यानी आप अपना सिग्नेचर कर दीजिएगा। और इस प्रकार जो है, इस प्रकार जो है आपका Attendance Sheet जो है हर एक विषय में अलग अलग भराते जाएगा। देख रहे हैं, हर एक में अलग अलग भराएगा। देखिए अभी जो आपने देखा कि इसका जो नंबर लिखना है, परीक्षा की तिथि, विषय का कोड, उत्तर पुस्तिका क्रम संख्या, OMR क्रम संख्या, परीक्षार्थी का हस्ताक्षर। और इस साइड में देखिएगा कि वीक्षक द्वारा यह भरा जाएगा उपस्थित अनुपस्थित वीक्षक के द्वारा भरा जाएगा। और आपके पास क्वेश्चन का जो सेट है ए बी सी डी जो भी है, आपको जो है कि यह वीक्षक के द्वारा ही भरा जाएगा। लेकिन हो सकता है कि वीक्षक आपको कहे कि आप लोग भर लीजिए, तो आपके पास जो भी सेट होगा क्वेश्चन का, तो जैसे ए है तो ए में जो है कि गोला कर देना है, बी है तो बी में करना है, सी है तो सी में करना है। इस प्रकार जो है कि आपको इस Attendance Sheet को भर लेना है और यहाँ पर वीक्षक का हस्ताक्षर होगा। तो यह जो है कि अब यह भी आपका समाप्त हो गया इसका OMR आधारित जो है Attendance Sheet. अब आगे देखते हैं जो क्या मिलेगा। अब यह होगा आपका आंसर शीट यानी कॉपी मिलेगा। इस कॉपी में जो है बायां भाग, मध्य भाग और दायां भाग है। ऐसे यहाँ से आपको स्पष्ट दिखाई नहीं पड़ रहा होगा। इसका एक एक खंड को क्या भरना है, कैसे भरना है, हम आपको समझा रहे हैं। देखिए दोस्तों, यह है अटेंडेंस को आंसर कॉपी यानी आपके कॉपी का बायां भाग है। इसमें जो है एक से चार तक ही आपको भरना है, बाकी सभी प्रिंट रहेगा। इस भाग में परीक्षार्थी क्रमांक एक से चार को ही भरें। इसमें विषय आपको भरना पड़ेगा कि किस विषय का एग्जाम है। दूसरा, उत्तर देने का माध्यम आप अंग्रेजी में देते हैं, हिंदी में उसका उत्तर देते हैं, वह आपको लिखना है। तीसरा नंबर में है प्रश्न पत्र सेट कोड लिखें, यानी आपको क्वेश्चन किस कोड में मिला है, ए बी सी डी जो भी मिला है। तो जैसे सेट ए है तो सेट ए में गोला कर दीजिएगा, सेट बी है तो बी में कीजिएगा, सी है तो सी में कीजिएगा। जो भी आपको सेट मिला है उसको गोला कर देना है। फिर आगे चलते हैं। चौथा नंबर है लेखक उपलब्ध करवाया गया हाँ या नहीं, यानी लेखक उपलब्ध कराने का मतलब आप लिखने में सक्षम नहीं है, अपाहिज है, अपंग है, जो भी है, जिससे कि आप कॉपी को लिख नहीं सकते हैं, तो वहाँ पर लेखक उपलब्ध करवाया जाता है। तो अगर उपलब्ध करवाया गया है तो हाँ, और उपलब्ध नहीं करवाया गया है तो नहीं। परीक्षा की तिथि, पाली, विषय, सब्जेक्ट, विषय कोड, ये सभी जो है प्रिंट ही रहता है। आपको इसमें कुछ भरने की आवश्यकता नहीं है, यह प्रिंट रहता है। आगे देखें तो इसमें लिखा हुआ है कृपया इस खंड में कुछ नहीं लिखें। आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखना है इस आयताकार भाग में। ये तो हो गया आपका उत्तर पुस्तिका का बायां भाग हो गया। अब बात करते हैं मध्य भाग का। यहाँ पर जो मध्य भाग है उसकी बात करते हैं। यह मध्य भाग जो है आपको भरना नहीं है, सभी जो है कि प्रिंट ही रहता है। अगर आप इसको अपना से कोई कोई भी छेड़छाड़ करते हैं तो आपका रिजल्ट पेंडिंग में जा सकता है। यह भाग जो है विषय कोड, विषय पाली, परीक्षा की तिथि, यह सभी जो है प्रिंट रहता है। आपको कोई भी छेड़छाड़ इसमें नहीं करना है, कुछ नहीं लिखना है। याद रखिएगा, मध्य भाग जो है, जो आपके कॉपी का तीन हिस्सा होगा, बायां, मध्य और दायां। तो बायां भाग में एक से चार तक के कलम को भरना है, मध्य भाग को टच नहीं करना है, छूना भी नहीं है, इस पूरे भाग में ही नहीं छूना है। मध्य भाग का जो है ऊपर से लेकर के नीचे तक जो भी है, देख लीजिए नीचे तक, यह मध्य भाग ही है। यहाँ पर आपको कोई भी टच नहीं करना है। जो कॉपी चेक होता है ना, वो लोग अपना नंबर वगैरह जो भी डालना होता है वो लोग अपना डालते हैं, इसलिए आपको कोई भी चेक करने की आवश्यकता इसमें नहीं है, कुछ मत लिखिएगा। अब इसके दायां वाले भाग की बात करते हैं। यह है आपका दायां भाग, इस पर लिखा होगा वार्षिक माध्यमिक परीक्षा 2000 जो भी हो। इस भाग में परीक्षार्थी क्रमांक 9 से 13 को ही भरें, शेष मुद्रित विवरणों में किसी प्रकार की कोई छेड़छाड़ नहीं करें। यानी 1 से 8 तक जो होगा यह प्रिंट रहेगा। 1 से 8 तक का भाग क्या होगा, प्रिंट होगा। प्रिंट वाला भाग क्या होगा, जैसे क्रम संख्या है, परीक्षार्थी का नाम, रोल कोड, रोल नंबर, विषय कोड, विषय का पूरा नाम, पाली यानी फर्स्ट सिटिंग, सेकेंड सिटिंग जो भी है, पंजीयन क्रमांक, ये सभी, परीक्षा की तिथि, ये सभी जो है आपका प्रिंट ही रहता है। यह जो भाग है प्रिंट रहेगा, इसमें आपको कुछ लिखना नहीं है। एक से आठ तक हो गया। अब जैसे यहाँ पर इंट्रोडक्शन कराया गया कि नौ से तेरह को ही भरना है, तो एक से आठ तक आपको क्या मिला, प्रिंट भाग मिला। नौ में देखिए लिखा है प्रश्न पत्र सेट कोड लिखें। ए से लेकर के जे तक का जो भी सेट है, आपको मान लेते हैं ये ए मिला है तो इस खंड में ए लिख लीजिएगा। इस खंड में क्या लिख लीजिएगा, ए। बी है तो बी, सी है तो सी, जो भी मिला है आपको यहाँ लिख लेना है। नीचे आइएगा, जिस सेट कोड का प्रश्न पत्र आपको मिला है नीचे के उस सेट कोड के गोलक को नीले काले पेन से पूरा करें। यानी जो भी क्वेश्चन का सेट आपको मिला है आपने तो यहाँ भर लिया, अब इसमें भी जो है कि नीला करना है। जो भी सेट मिला है, देखिए सेट ए है उसके नीचे आपका गोला बना हुआ है, बी के नीचे है, सी के नीचे, आपके जब पास जो भी मिला है उसको गोला कर लीजिएगा। दसवां नंबर में है नीचे प्रश्न पत्र क्रमांक लिखें, क्वेश्चन का नंबर लिखना है, इसमें क्वेश्चन का नंबर लिख लीजिएगा।
अब यहाँ पर देखिए ग्यारह नंबर में है परीक्षार्थी का पूरा नाम बड़े अक्षरों में। आपको जो है कि कैपिटल लेटर्स में इसमें आपको नाम लिखना है, विषय का पूरा नाम लिखना है, परीक्षार्थी का हस्ताक्षर होगा यानी आपका सिग्नेचर होगा। यहाँ पर जो है बड़े अक्षरों में आप अपना नाम लिखिएगा अंग्रेजी का। बारह नंबर में विषय का पूरा नाम लिखिएगा, जैसे विषय का कोड होता है और उसका नाम होता है तो कोड नाम सहित यहाँ लिखिएगा। और यहाँ तेरह नंबर में क्या मिला, परीक्षार्थी का हस्ताक्षर, यानी आपको अपने यहाँ सिग्नेचर करना है। और यहाँ पर देख रहे हैं वीक्षक का हस्ताक्षर, इसमें जो आपके क्लास में जो टीचर रहेंगे उनका सिग्नेचर यहाँ पर होगा, आपको यहाँ कुछ नहीं करना है। अब यह भाग समझ में आ गया होगा उत्तर पुस्तिका में कैसे भरना है। अब यह है आपका OMR sheet है, यह है आपका OMR sheet है। अब इसको कैसे भरना है आप देख लीजिएगा। यह जो है परीक्षार्थी का नाम, रोल कोड, रोल नंबर, विषय का कोड, पाली पंजीयन क्रमांक, विषय का पूरा नाम, परीक्षा की तिथि, यह सभी भाग प्रिंट रहता है। यह जो है टोटल चीज़ यह प्रिंट रहेगा, आपको कुछ भी लिखने की आवश्यकता नहीं है, यह भाग जो है प्रिंट रहेगा। इतना तो समझ में आ गया होगा दोस्तों। अब यहाँ देखिएगा नौ नंबर में जिस सेट का कोड का प्रश्न पत्र आपको मिला है उस सेट कोड के गोलक के काले नीले पेन से नीचे पूरा करें। यानी अगर आपका सेट क्वेश्चन का सेट ए है तो ए लिख दीजिए, बी है तो बी लिखिए, सी है तो सी लिखिए। इस तरह से जो है आपको इसको लिख देना है। और सेट जो भी मिला है उसमें गोला कर लेना है, जो भी मिला है सेट उसी में गोला कीजिएगा, सभी में गोला नहीं करना है जो सेट आपको मिला है। और दस नंबर देखिएगा प्रश्न पत्र क्रमांक, यानी क्वेश्चन का नंबर जो है आपको लिखना है, क्वेश्चन का जो नंबर है वह इसमें भर दीजिएगा। ग्यारह नंबर जो है परीक्षा केंद्र का नाम, इसमें सेंटर का नाम लिखना है कि आपका सेंटर कहाँ है, उसका यहाँ पर नाम लिखिएगा, यह आपको हाथ से ही लिखना पड़ेगा। यहाँ देखिए परीक्षार्थी का पूर्ण हस्ताक्षर, आपको जो है यहाँ पर सिग्नेचर करना है, इस खंड में सिग्नेचर करना है। यहाँ पर वीक्षक का पूर्ण नाम एवं हस्ताक्षर, यहाँ पर टीचर जो है अपना सिग्नेचर करेंगे, यहाँ पर सीएस करेंगे। अब यहाँ से जो है कि आपको आंसर देने के लिए है OMR sheet. वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर देने के लिए सही गोले को नीले या काले पेन से पूरा करें। अब जैसे यहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन शुरू हो जाएगा, एक में चार ऑप्शन होता है, एक क्वेश्चन का चार ऑप्शन होता है ए बी सी डी। जो भी आपको सही लगता है, जैसे एक का ए सही है तो ए को जो है कि गोला करना है, उस गोला के न बाहर और न अंदर, यानी जितना गोला है उतना ही को करना है। इस प्रकार जो है कि आपको जितना का आंसर देना है उतना का आंसर आप OMR कॉपी में अपना दे सकते हैं।
दोस्तों इस तरह से जो है कि आपका अटेंडेंस, OMR sheet, ये सभी काम जो है लगभग समझ चुके होंगे आप। दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे कि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।